ऐसी मज़ेदार सी और टेस्टी सी सेवइयों की रेसिपी है कि बच्चे और बड़े सभी बहुत शौक से खाने वाले हैं। और सबसे अच्छी बात कि इसे बनाने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा, सिर्फ दो से तीन मिनट में बनकर तैयार होगी। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम गाइस, I hope आप सब खैरियत से होंगे। यकीन माने जब मेहमान आएंगे और आप इनको ये सेवइयाँ बनाकर देंगे तो यकीन माने वो हमेशा याद रखेंगे, क्योंकि ये बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी सी बनती हैं। तो चलिए आइए बनाना स्टार्ट करते हैं, कोई भी स्टेप मिस ना कीजिए। लाल सब्सक्राइब बटन को क्लिक कीजिए, साथ दी गई बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी मज़ेदार रेसिपी का नोटिफिकेशन आप भी पा सकें। शेयर एंड थम्स अप दीजिए। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मज़ेदार सी सेवइयाँ बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर एक बर्तन में शामिल करेंगे थ्री से फोर टेबल स्पून पानी। और पानी इसलिए ऐड किया है ताकि दूध जो है पतीले के तह के साथ बिल्कुल भी ना लगे। और अब इसमें शामिल कर दिया है हमने हाफ़ लीटर दूध। यहाँ पर मैंने डब्बे वाला दूध लिया है, चूँकि मिल्क पैक या और पर कोई भी ले सकते हैं। और इसके अलावा अगर आप लेना चाहें फ्रेश दूध तो आप वो भी ले सकते हैं। इसके अंदर शामिल करेंगे तीन से चार हरी इलायची और इसे जो है वो मुंह खोलकर ऐड करने के बाद अच्छे से बॉयल आने देंगे दूध में, कुछ इस तरह से। दूध में आपने बहुत ही अच्छी तरह से बॉयल आने देना है। तो चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। यहाँ पर हमने ली हैं सेवइयाँ और ये होममेड सेवइयाँ हैं। इसमें मिक्स सेवइयाँ जो कि कलरफुल सेवइयाँ होती हैं वो भी हैं और सिंपल वाली सेवइयाँ भी हैं। अच्छा, इसमें ना आपको एक्स्ट्रा कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। इसमें शुगर भी ऐड होती है और ड्राई फ्रूट्स भी। तो आप अगर इस तरह से सेवइयाँ मिक्स बनाकर रख देते हैं ना तो आपके लिए बहुत ही इजी रहेगा और आप झटपट में सेवइयाँ बना सकते हैं। अगर आपको इन सेवइयों की रेसिपी चाहिए तो कमेंट्स में ज़रूर बताइए, इंशाल्लाह से मैं आपके साथ रेसिपी ज़रूर अपलोड करूँगी। बहुत ही ईजी वे में बन जाती हैं और बनाना बिल्कुल आसान है। तो चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ और इन्हें करते हैं साइड पे। तो यहाँ पर माशाल्लाह से आप देख सकते हैं दूध में भी बहुत ही अच्छी तरह से बॉयल आ चुके हैं। तो दूध में आपने जितने अच्छे से बॉयल देने हैं ना, इसी तरह से दूध बहुत अच्छे से एक तरह से बॉयल हो जाएगा। और अब इस स्टेज पर हम ऐड कर देंगे सेवइयाँ जो कि हमारी वन कप थी। हाफ लीटर दूध के लिए वन कप सेवइयाँ जो है वो बिल्कुल ठीक हैं। अब आप ये कह रहे होंगे कि शुगर कम ना हो जाए, नहीं, शुगर बिल्कुल परफेक्ट है इतनी दूध के लिहाज से। अगर आप मीठा ज़्यादा खाना पसंद करते हैं तो आप शुगर की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। तो अब जो है वो इसी तरह से चम्मच चलाते हुए हम इन सेवइयों को पकाएंगे लगभग तीन से चार मिनट तक। हल्की फ्लेम पर इन्हें पकने के लिए रखिए ताकि ये जो है वो थोड़ी गाढ़ी सी हो जाए। जैसे कि आपने देखा कि इन सेवइयों को बनाना कितना आसान है। कलरफुल भी सेवइयाँ इसमें ऐड हैं। अगर आप कुछ लोग सेवइयाँ कलरफुल खाना पसंद करते हैं तो वो भी इसमें ऐड होती हैं, जो कि सभी फ्लेवर के साथ बहुत ही टेस्टी सी लगती हैं। इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिए, इंशाल्लाह से सभी बहुत शौक से खाएंगे और आपकी तारीफ़ भी ज़रूर करेंगे। मेरी रेसिपी अगर आपको इस स्टेज पर थोड़ी सी भी अच्छी लग रही है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ दिए गए बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि इसी तरह से टेस्टी, मज़ेदार, ईजी और न्यू रेसिपीज़ आपके साथ भी शेयर होती रहें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सेवइयों को यहाँ पर दो मिनट हो चुके हैं और माशाल्लाह से काफ़ी हद तक ये गाढ़ी होना स्टार्ट हो चुकी हैं। अच्छा, जैसे जैसे ये सॉफ्ट होंगी ना तो ये गाढ़ी होना स्टार्ट हो जाएंगी। तो इसी तरह से लगभग आप इन्हें दो से तीन मिनट तक और पकाइए।
और वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इस मज़ेदार सी रेसिपी को ज़रूर शेयर कीजिए। तो तीन मिनट मज़ीद हो चुके हैं और माशाल्लाह से बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार सी सवैयाँ हमारी बनकर तैयार हो चुकी हैं। फ्लेम को हमने ऑफ़ कर दिया है और इतनी थिकनेस जो है वो बिल्कुल ठीक है क्योंकि इन्हें जब ठंडा करेंगे तो ये मज़ीद गाढ़ी हो जाएंगी। तो चलिए आइए टाइम को वेस्ट के बगैर इस मज़ेदार सी और टेस्टी सी रेसिपी को डिश आउट कर लेते हैं। तो लीजिए माशाल्लाह से बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मज़ेदार सी सवैयाँ हमारी बनकर बिल्कुल तैयार है। और इंशाल्लाह से जब आप इस तरह से एक दफ़ा से सवैयाँ बनाकर अपनी फैमिली को देंगे ना तो वो यही कहेंगे कि हर दफ़ा आप इसी तरह से उन्हें सवैयाँ बना कर दें। तो ऊपर से हमने थोड़े से ड्राई फ्रूट्स के साथ गार्निशिंग कर ली है, लेकिन अगर आप नहीं करना चाहते तो आप स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन इससे जो है वो खूबसूरती बढ़ जाती है। अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इस रेसिपी को ज़रूर शेयर कीजिए। मेरी वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कीजिए। इसी तरह से टेस्टी मज़ेदार रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो इसी तरह से मैं आपके साथ मिलूंगी एक मज़ेदार और टेस्टी रेसिपी के साथ। अपना और अपने प्यारों का रखें बहुत ज़्यादा ख्याल। Thanks for watching for my video. अल्लाह हाफिज़।